समझाते, लोग एग्री कर लिया था और हम इज्जत देते रहे। अब इसके बाद अभी फिर क्या हो गया अचानक भाई, ये दो महीने के अंदर ही सब सब शुरू हुआ। अब इसके लिए रोज बोलना, रोज बोलने का मतलब, इसका प्रचार का मतलब, देखिए कौन बोलता है आज, इसका प्रचार कौन होता है। तो जब बोलेगा तो आपको मालूम है हमारे पार्टी में कोई बोलेगा उसका प्रचार होगा। तो जब जरूर समझिए कि किसी और के लिए बोल रहा है तब प्रचार हो रहा है। तो जो करे इच्छा, जब इच्छा होगी। अरे हमको, अरे भाई अब तीसरा बार भी हम एक्सेप्ट किए, हम आज तक हमारे पार्टी से दो बार जो कोई छोड़ा, आई तीसरा बार भी हम एक्सेप्ट कर लिए, आ दे दिया, इसका कोई मतलब नहीं।
ये बयानबाजी सर पार्टी भाजपा की तरफ से तो नहीं करवाई जा रही?
अब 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 अभी तो आपको खुद ही पता चल जाएगा, जब प्रचार हो रहा है तो आप समझ न रहे हैं, सबका प्रचार होता है।
जी जी
जब किसी का प्रचार होता है तो समझ जाइए कि कहाँ से प्रचार होता है, कौन मौका देता है किसी को, इसलिए जान लीजिए।
एक समस्या
अब आपको भाई, आप हम लोगों के अध्यक्ष ने तो बेचारे ने कह दिया है,
सर छपरा
एक सम,
हमने भी सबको कह दिया कि कुछ बोलने की जरूरत नहीं, जो भी करे, जो भी बोले, जो इच्छा हो बोलते रहे, कोई मतलब नहीं।
एक समस्या है सर यहाँ के पानी को लेकर सर।
आप लोगों को मालूम है, आप आप देख रहे हैं क्या स्थिति है पार्टी की, जरा बताइए तो। पिछली बार से भी ज्यादा सदस्यता अभियान में लोग शामिल हुआ, इसलिए ऐसा कोई बात नहीं है। अब हम लोग इधर आ गए तो सब साथी था भाई, हम इधर आ गए एक साथ इधर हो गए तो उसमें साथी था, लेकिन पता नहीं क्या हो गया है।
ऐसा क्या कारण रहा कि जिसको बढ़ा रहे हैं सर वही लगातार पार्टी पे हमला किए जा रहे हैं और पार्टी छोड़ के भी जा रहे हैं।
अरे रुको भाई, तो जाने दीजिए, तो इससे पार्टी को कुछ होने वाला है। एक बार चिंता मत करिए। हमारे पार्टी को अगर एक बार किसी ने नुकसान किया, जिसके साथ हम आए सत्रह में दोबारा, और उन्नीस में उनको चुनाव लड़ना था, तब तो ठीक है पार्लियामेंट में। उसके बाद जब हम लोगों के लोगों को हमने कहा कि भाई कम से कम तीन चार को तो दीजिएगा ना, तो एक एक कह रहे थे, तो हमने कहा नहीं। अब उसके बाद जो विधानसभा का चुनाव हुआ तो उसमें भी अपना लगे, तो हम लोगों के कैंडिडेट के खिलाफ कैसा अभियान चलते रहा, और हम लोग उनको सपोर्ट किए। तो ये सब कहीं आज तक हुआ है? कल होके फिर देख लीजिएगा, पता चल जाएगा, कुछ नहीं है हम लोगों को।
छपरा में
लेकिन अगर कोई आता है, आप फिर जाता है, जाओ, अब इसके बाद हम लोगों को कोई मतलब नहीं। रहिएगा, काम करिएगा, ठीक है, लेकिन रोज बोलिएगा मतलब आप कहीं और विचार हो गया, अपना जाना
एक समस्या थी सर
सर छपरा
चाहते हैं।
यहाँ के लोगों को।
वाली घटना जो एक घटी है, वहाँ पे एक घर में आग लगा दिया गया, एक व्यक्ति की हत्या हुई है और पूरे घर को आग लगा दिया है
नहीं, एक एक चीज को लोग देखते रहते हैं, हमारे सारे अधिकारीगण हर चीज को देखते हैं और।
सर।